Hello everybody, welcome to my channel Shining Tara आज मैं आपके लिए फिर सेख नया वीडियो लाई हूँ चलिए स्टार्ट करते हैं पहला, think before you speak इसका मतलब होता है, so समझ कर बोले Second, just listen इसका मतलब होता है, सुनिये तो सुनो Third, mind your own business इसका मतलब होता है, अपना काम करो, अपने काम से काम रखो Fourth, leave me alone इसका मतलब होता है, मुझे अकेला छोड़ दो Fifth, let it be, इसका मतलब होता है, जाने दो, छोड़ो Okay Sixth, never mind कुछ परवा ना करना या कोई फरक नहीं पड़ता समझे फिर Seven, have a heart कुछ तो ख्याल करो आज हमने Seven वर्ड पड़े, समझे और होप सो अपने सीखे होंगे अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, तो लाइक कीजिए नीचे जो रेड बटन दिर है, उसे सब्सक्राइब कीजिए जो नए है मेरे चैनल पे और जो पुराने है, वो मत कीजिए वो सिफ सीखे धन्यवाद, थैंक यू, नमस्ते, जैहिन